लोटस अयर्वद इंडिया में आपका स्वागत है मैं हूं उत्पल चौधरी आज हम बात करेंगे बजन घटानी के लिए डाइट में सामिन करें यह लो कर्व अनाच इसी क्या क्या फाइदा होगा वो भी आपको बता रहा हूं तो आई शुरू करते हैं बेट लोज के लिए अनाच फाइदेबन होता है क्योंकि बेपोसकत्तों का एक अच्छा सुरूत होते हैं और उनमें कुछ ऐसे गुड़ होते हैं जो बजन घटाने में मदद करते हैं अनाच में उच्छ मात्रा में फाइबर मौजूद होता है जो पेट को भरा हुआ महसूस कराता है और भूग को कंट्रूर करता है इससे आप कम कलूरी का सेवन करते हैं जिससे बजन घटाने में मदद मिलती है कुछ अनाचों का गलाइसेमिक इंडेक्स कम होता है इसका मतलब है कि वो धीरे-धीरे पचते हैं बिलेट सुकर के इस्तर को इस्तिर रखते हैं इससे भूग कम होती है और बार-बार खानी की इच्छा नहीं होती है अनाच में बिटामिन्स, मिनल्स और एंटि ऑक्सिडेंट होते हैं जो शरीर के मेटापॉलिज्म को भड़ावा देते हैं जिससे बजन कम करने की प्रिक्रिया में मदद मिलती है कुछ अनाच जैसे क्योनवा, जों और बाजना में कम कलोरी होती है जो बजन घटाने के लिए बेश्ट माने जाते हैं अनाज में प्रोटीन होता है जो मास्पीशियों को मजबूत बनने और बजन घटाने के दोरां मास्पीशियों के नुक्सान को रोकने में मदद करता है बजन कम करने के लिए कार्बो हाइडरेट का सेवन कम करने की मैं हमेशा सल्हा देता हूँ हम आपको बता रहे हैं पांच ऐसे लो कार्ब अनाज जिसका सेवन करने से आप अपना बजन कम कर सकते हैं तो पहला है बेट लॉस के लिए जों के फाइदे सौ ग्राम जौ में केबल 28 ग्राम कार्बो हड्रेट होता है जौ में गुलन सील फाइबर होता है जो पाचन को धीमा करता है और बिलेट सुगर लेबल को कंट्रोल करता है यह बजन घटाने के लिए फाइदेबंद है क्योंकि यह भूख को कंट्रोल करता है और जौ में मौज जिससे कैलोरी बंड करने की पिकरिया तेज होती है, बेट लॉस के लिए लोग जों की रूटी या जों की खिचली का सेवन करते हैं। दूसरा है बेट लॉस के लिए बाजरा के फाइडे, 100 ग्रम बाजरी में 23 ग्रम कार्बो हाइडरिट होता है, बाजरा एक गिलूटिन फिरिया नाज है जो लो कर्ब और उच्छ फाइबर वाला होता है, ये पाचन को सुधारता है और पेट की चर्वी को कम करने में मदद करत है, बाजरी का गलाइसेमिक इंडेक्स कम होता है, जिसका मतलब है कि धिरी धिरे पच्छता है और रक्त सक्रा के इस तर को इस तर रखता है, इससे अचानक भूकी क्रेमिंग होने की समस्या कम होती है, और बेट लॉस में मदद मिलती है, बेट लॉस के लिए क्योणवा के और फाईबेर, 90 में कि रखता हैं। कि फाइबर की भी पिरुचुद मातरा होता है क्योदभ में स्वाइबर के लिए जरूरी है क्योनौ में क्लियरी कम होती है जिससे बज़न कम होता है है कि प्रैट लोस के लिए अमर्नाथ के फाइदे 100 ग्राम अमर्नाथ में 19 ग्राम कार्गोहाइड़िट पाया जाता है इसमें पोर्टीन और मिर्णल से भरपूर मात्रा होती है जो बजन घटाने के साथ सरीर को पोसल भी देता है अमर्नाथ सोविक रूख से ग्लूटेन फ्री है अमर्नाथ में बिटामिन मिलनल्स और एंटी ऑक्सिडेंट होते हैं जो सरीर के मेटापॉलिज्म को बढ़ावा देते हैं और बजन कम करने की पिकरिया तेज होती है बेट लोस के लिए ओट्स के फाइदे 100 ग्राम ओट्स में करीब 600 ग्राम कार्बोहड्रेट होता है बेट लॉस के लिए लो कार्व ओट्स एक बेहतरीन बिकल्प है क्योंकि इसमें घुलनसील फाइबर की मात्रा होती है ओट्स में बीटा ग्लूटन नाम का फाइबर होता है यह फाइबर पेट को लंबी समय तक भरा हुआ मैसूस कर सब्सक्राइब कार्बोहड्रेट की मात्रा कम होती है यह बेलेट सुगर लेवल में कंट्रोल कि रखता है क्योंकि और सब्सक्राइब कर लें बैल आइकोन की घंटी वजा दें जिससे हमारे आने वाले सभी वीडियो सबसे पहले आपको मिलें धन्नवाट कर दो